फिल्में देखना किसे नहीं पसंद, लेकिन हाँ, कई बार जब ज़्यादा फिल्में देखते हैं तो फिर पेरेंट्स हमें ज़्यादा से ज़्यादा डांट देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक जगह है जहाँ पर फिल्म देखने की सज़ा सज़ाए मौत है, गोली से मारकर सज़ा दी जाती है। जी हाँ, फिल्म देखने पर इस तरह की सज़ा मिली है रिसेंटली तीन लड़कों को, जिनकी उम्र 16 से 17 साल के बीच में थी। इन लड़कों का जुर्म ये था कि इन्होंने साउथ कोरिया की एक फिल्म को देखा। ये मामला है north korea का। north korea के तानाशाह Kim Jong Un को कौन नहीं जानता, उसके तानाशाही रवैये से हर कोई वाकिफ है। लेकिन अब जो किम ने किया है वो बेहद हैरान कर देने वाला है। किम ने तीन लड़कों को सजाए मौत दी है। इन लड़कों को एक एयरबेस पर लाया गया। सभी ऑफिसर्स इस एयरबेस पर इकट्ठा हुए और इन लोगों के बीच में इन तीनों लड़कों को गोली मारकर इन्हें सजा दी गई है, क्योंकि इन्होंने साउथ कोरिया की एक फिल्म देखी थी। north korea में साउथ कोरिया की फिल्में बैंड है। north korea साउथ कोरिया से नफरत करता है, यही कारण है कि वहाँ की कोई भी चीज़ north korea में अलाउड नहीं है। इधर north korea के जो युवा पीढ़ी है उन्हें फिल्मों में, संगीत में बहुत ज़्यादा क्रेज़ है। तो ऐसे में कई बार साउथ कोरिया की फिल्मों को पेन ड्राइव के ज़रिए या हार्ड डिस्क के ज़रिए स्मगल करके north korea में लाया जाता है और लोग इलीगल तरीके से फिल्में देखते हैं। इन लड़कों ने भी यही किया। इन्होंने साउथ कोरिया की फिल्म को इलीगल तरीके से देखा, जिसकी जानकारी जब Kim Jong Un की गवर्नमेंट को लगी तो उन्होंने इन तीनों लड़कों को सज़ा दी। ये काफ़ी शॉकिंग था, जनता को डरा देने वाला कदम था और सभी तरफ इस बात की चर्चा है कि फिल्म देखने के लिए इस तरह की सज़ा कौन देता है। लेकिन आपको बता दें कि north korea वो जगह है जो पूरी दुनिया से कटी हुई है। इनकी अपनी खबरें होती है, इनकी अपनी फिल्में, इनकी अपनी अलग ही दुनिया है। ये बाहर का कुछ भी अलाउ नहीं करते हैं, अपनी जनता को भी दुनिया से काट कर रखते हैं। वहाँ की जनता काफ़ी दुखी है।